नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Vivek T dot Hindi में। और आज है हमारे पास यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी के दो डिवाइस, एक है यहाँ पर ए जीरो फोर एस, दूसरा है ए थर्टीन। आज हम करेंगे यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का कंपैरिजन, देखेंगे कौन सा फ़ोन यहाँ पर परफेक्ट है और क्या फीचर्स आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिलते हैं। सबसे पहले अगर बात डिज़ाइन की, तो यहाँ पर देखिए डिज़ाइन में दोनों ही फ़ोन में एक ही डिफरेंस है। यहाँ पर क्वाड कैमरा है ए थर्टीन में, जबकि ए जीरो फोर एस में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। बाकी दोनों ही फ़ोन ग्लॉसी फिनिश के साथ आपको यहाँ पर मिलते हैं और दोनों ही फ़ोन का बैक प्लास्टिक का बना हुआ है। और यहाँ पर एक और डिफरेंस है, हल्की सी फिंगर फिंगरप्रिंट लाइक डिज़ाइन यहाँ पर ए जीरो फोर एस में आपको बैक पे मिलेगी। वहीं सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन बिल्कुल एकदम प्लेन है। साथ ही सैमसंग की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिल जाती है। तो और कोई डिफरेंस यहाँ पर आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा दोनों ही डिवाइस में, सिवाय यहाँ पर एक कैमरा सेटअप के। और हाँ, कलर भी दोनों ही फ़ोन के एकदम डिफरेंट हैं। यहाँ पर पीच कलर है और कॉपर कलर है। बात करें दोनों ही फ़ोन के थिकनेस की, ए थर्टीन की थिकनेस है यहाँ पर eight point eight M M, वहीं ए जीरो फोर की थिकनेस है nine point one M M. साथ ही दोनों ही फ़ोन के राइट साइड में पावर की और वॉल्यूम की मिल जाते हैं। फिंगरप्रिंट भी आपको यहीं पर मिलेगा। टॉप साइड में यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में आपको नॉइज कैंसिलेशन माइक दिए गए हैं। बात करें लेफ्ट साइड की, दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर सिम ट्रे हैं, ट्रिपल स्लॉट, दो सिम और एक मेमोरी कार्ड आप दोनों ही फ़ोन में इंसर्ट कर पाएंगे, कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। साथ ही बॉटम साइड की अगर बात करें तो सेम यहाँ पर भी स्पीकर, चार्जिंग जैक, माइक और ईयरफोन जैक आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। दोनों ही phone type C charging support करते हैं और पंद्रह वाट का चार्ज दोनों ही फ़ोन में आपको इनबॉक्स मिल जाएगा। तो दोस्तों ओवरऑल डिज़ाइन के मामले में कोई डिफरेंस नहीं है, केवल हम क्वाड कैमरा और ट्रिपल कैमरा को छोड़ दें तो बाकी और कोई डिफरेंस यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के डिज़ाइन में नहीं है। तो दोस्तों अब कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन को बूट और देखते हैं इंटरनल हार्डवेयर में क्या क्या डिफरेंस आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन हो चुके हैं यहाँ पर बूट। अब बात कर लेते हैं डिस्प्ले की। तो सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन में आपको मिलती है सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की full H D plus I P S display, जहाँ पर आपको मिलता है गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन। वहीं A zero three A zero four S में आपको मिलती है सिक्स पॉइंट फाइव इंच की H D plus I P S display और यहाँ पर जो डिस्प्ले वो है नाइनटीन हर्ट्ज के साथ में। तो दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर डिफरेंस साफ है। अगर बात करें मजबूत डिस्प्ले की तो वहाँ पर ए थर्टीन है और बात करें यहाँ पर स्मूथ डिस्प्ले की तो वहाँ पर ए जीरो फोर एस है। साथ ही ये है यहाँ पर क्विक पैनल दोनों ही डिवाइस का, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर क्विक पैनल में आपको दिखेगा एक डिफरेंस, स्मार्ट व्यू यहाँ पर ऐड कर दिया गया है ए जीरो फोर एस में, जो कि ए थर्टीन में आपको नहीं मिलता था। साथ ही बात करें डिस्प्ले क्वालिटी की तो यहाँ पर एक वीडियो प्ले कर रहे हैं और देखेंगे डिस्प्ले क्वालिटी किस फ़ोन की ज़्यादा बेहतरीन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों ये हमने प्ले किया है यहाँ पर एक वीडियो और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर वीडियो में जो कलर में शार्पनेस और क्लियरिटी Samsung Galaxy A thirteen की डिस्प्ले में है, वहाँ पर आपको ए जीरो फोर एस में उससे थोड़ा सा डिफरेंस ज़रूर मिलेगा। कलर थोड़े से डल है यहाँ पर ए जीरो फोर एस में और जो शार्पनेस है वो भी सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन के बराबर आपको नहीं मिलेगी। तो यही डिफरेंस है यहाँ पर फुल एच डी प्लस और एच डी प्लस डिस्प्ले का। आप देख सकते हैं यहाँ पर कलर और शार्पनेस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन में अगर हम कंपेयर करते हैं ए जीरो फोर एस से। तो ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी में यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन ज़्यादा बेहतरीन है। अब देखिए यहाँ पर फिर से एक बार क्विक पैनल स्मार्ट व्यू यहाँ पर ऐड कर दिया गया है ए जीरो फोर एस में, जो कि आपको सैमसंग गैलेक्सी A thirteen में नहीं दिया गया था। तो ये एक प्लस पॉइंट है यहाँ पर Samsung Galaxy A zero four S के साथ में कि स्मार्ट व्यू जो कि कस्टमरों की डिमांड आती थी, स्मार्ट व्यू नहीं है, तो वहाँ पर स्मार्ट व्यू आपके लिए ऐड कर दिया गया है। बाकी और कोई फीचर्स में डिफरेंस यहाँ पर नहीं है, वही Q R code scanner, near by share, eye comfort, dark mode, सभी चीज़ वही आपको दी जा रही हैं। साथ ही यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस दोनों ही फ़ोन में है, kids mode, bed time, focus mode, ये सारे फीचर दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर दिए गए हैं। बात करते हैं हार्डवेयर की, तो चलते हैं दोनों ही फ़ोन के अबाउट फोन सेक्शन में और देखते हैं यहाँ पर डिस्प्ले। अब देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे डिस्प्ले जो स्मूथनेस है वो यहाँ पर ए जीरो फोर एस की थोड़ी सी ज़्यादा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब बात अगर सॉरी हार्डवेयर की करते हैं, चलते हैं दोनों फ़ोन के अबाउट फोन सेक्शन में और देखते हैं क्या हार्डवेयर आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों ये है दोनों ही फ़ोन का अबाउट फोन सेक्शन और सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन। अब यहाँ पर बात करें सबसे पहले यू आई की, तो वन you आई का वर्जन फोर पॉइंट वन आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिल जाता है। ओ एस एंड्रॉइड ट्वेल्व यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में है, कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ तक कि बात अगर प्रोसेसर की करें तो वहाँ भी दोनों ही फ़ोन में कोई डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। दोनों ही फ़ोन में एक्जीनोस का eight fifty octa core processor दिया हुआ है जो एट नैनोमीटर पर वर्क करता है और इसकी जो कोर है तो ए फिफ्टी थ्री की हैं और माली जी फिफ्टी टू आपको जी पी यू यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में मिल जाता है। और वेरिएंट की अगर बात करें तो फोर सिक्सटी फोर के वेरिएंट में दोनों ही फ़ोन आपको मिलते हैं और यहाँ पर A thirteen four one twenty eight और सिक्स वन ट्वेंटी एट के दो वेरिएंट में और आता है। वो ए जीरो फोर एस फिलहाल फोर सिक्सटी फोर के सिंगल वेरिएंट में ही आपको मिलेगा। बात करें दोनों ही फ़ोन की बैटरी की तो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिल जाएगी, वहाँ पर कोई डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों हार्डवेयर हो गया, अब बात करते हैं दोनों ही फ़ोन के you I features की, देखते हैं वहाँ क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर remote support, user manual, accessibility setting, general management और यहाँ पर आपका डिवाइस केयर। अब यहाँ पर forty seven G B available है और ए जीरो फोर एस में forty six point two G B available है आपके यूज के लिए। डिजिटल वेलबींग दोनों ही फ़ोन में है। एडवांस फीचर्स की बात करें यहाँ पर तो Android Auto, quick share, lab, motion and gesture यहाँ पर एकदम सेम, कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है और यहाँ पर डुअल मैसेंजर दोनों ही फ़ोन में है। Game launcher A zero four S से गायब कर दिया गया है, तो ये एक minus point A zero four S के साथ में। बाकी एडवांस फीचर्स में मोशन जेस्चर में और कोई डिफरेंस नहीं है। साथ ही यहाँ पर safety and emergency, location, privacy, biometric and security, तो बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी दोनों ही फ़ोन में फेस और फिंगरप्रिंट लॉक दोनों ही डिवाइस में है। तो ऐड करते हैं अपना फेस और फिंगरप्रिंट, फिर देखते हैं परफॉर्मेंस किस फ़ोन की ज़्यादा बेहतरीन आपको देखने के लिए मिलती है।
तो दोस्तों
तो ऐड हो चुका है यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में फेस और फिंगरप्रिंट लॉक। अब बारी आती है परफॉर्मेंस की, तो पहले फिंगरप्रिंट लॉक चेक करते हैं यहाँ पर और देखते हैं क्या परफॉर्मेंस है यहाँ पर। तो दोनों ही फ़ोन का फिंगरप्रिंट एक साथ ही अनलॉक हो रहा है, यहाँ पर कोई भी दिक्कत परेशानी वाली बात दोनों ही फ़ोन में से किसी में नहीं है। बात फेस लॉक की करते हैं तो वो भी यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं।
तो फेस लॉक भी यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का लगभग सेम टाइम पर ही परफॉर्मेंस दिखा रहा है, कोई डिफरेंस यहाँ पर फेस लॉक में भी आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। देखते हैं एक आध और बार क्या परफॉर्मेंस रहती है। तो आप देख सकते हैं लगभग लगभग सेम टाइम में ही दोनों ही फ़ोन का फेस अनलॉक भी प्रॉपर तरीके से परफॉर्मेंस दिखा रहा है। तो फिंगरप्रिंट और फेस लॉक में कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। वापस चलते हैं सेटिंग्स में। बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी के बाद lock screen, home screen, theme, wallpaper and style, display, notification, sound and vibration और कनेक्शन, ये सब दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर सेम देखने के लिए मिल जाते हैं। तो दोस्तों अभी तक जो हमने देखा दोनों ही फ़ोन का डिज़ाइन सेम था, केवल एक क्वाड कैमरा ट्रिपल कैमरा का सेटअप है। हार्डवेयर दोनों ही फ़ोन का सेम है। हाँ, डिस्प्ले परफॉर्मेंस के मामले में सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन आगे है Samsung Galaxy A zero four S से। अब बारी आती है दोनों ही फ़ोन के कैमरे की, देखते हैं वहाँ पर क्या डिफरेंस आपको दोनों ही फ़ोन में देखने के लिए मिलता है। एक डिफरेंस तो यही है, क्वाड कैमरा सेटअप है ए थर्टीन में। बाकी दोनों ही फ़ोन का जो मेन कैमरा है वो है फिफ्टी मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट के साथ में। बाकी टू मेगापिक्सल का डेप्थ और टू मेगापिक्सल का मैक्रो आपको मिलता है दोनों ही फ़ोन में। सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन में यहाँ पर आपको फाइव मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड दिया हुआ है जो कि ए जीरो फोर एस में नहीं है। बाकी कैमरा फीचर्स की अगर बात करें तो ये मेन फोटो मोड है दोनों ही डिवाइस का, और यहाँ पर आपको दोनों ही फ़ोन में फ्लैश का ऑप्शन मिल जाएगा, टाइमर, डिस्प्ले साइज और फेस और फिल्टर्स यानी कि ब्यूटी मोड दोनों ही फ़ोन में है। ये यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का पोर्ट्रेट मोड, बैकग्राउंड ब्लरनेस दोनों ही फ़ोन में एडजस्ट कर पाएंगे, स्क्रीन स्मूथनेस का ऑप्शन दोनों ही फ़ोन में है। ये है वीडियो रिकॉर्डिंग मोड, और वीडियो रिकॉर्डिंग में दोनों ही फ़ोन में फ्लैश का ऑप्शन है और फुल एच डी तक का वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट है, और फिल्टर्स और ब्यूटी मोड यहाँ भी आपके लिए अवेलेबल हैं। अदर फीचर्स में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए डेकोपिक प्रो, पैनोरमा, फूड और मैक्रो, तो यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं है, केवल एक ही डिफरेंस है, अल्ट्रा वाइड मोड का ऑप्शन आपको ए जीरो फोर एस में देखने के लिए नहीं मिलेगा। बाकी एक और डिफरेंस है, front camera A zero four S में फाइव मेगापिक्सल का, वहीं सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन में एट मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको मिलता है। तो ये भी एक डिफरेंस यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में आपको मिलेगा। तो ओवरऑल हर तरीके से देखें तो यहाँ पर दो चीज़ में सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन आगे है, एक है यहाँ पर आपका कैमरा और दूसरा है यहाँ पर डिस्प्ले। बाकी और कोई डिफरेंस यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में नहीं है। अब बारी आती है प्राइस की, तो Samsung Galaxy A zero four S फिलहाल सिंगल वेरिएंट में ही अवेलेबल है, जिसका प्राइस है तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे, लेकिन करंट में अभी यहाँ पर एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट भी है तो बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे प्राइस है। ऐसे ही Samsung Galaxy A thirteen four sixty four का प्राइस है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, और यहाँ पर भी एक हज़ार रुपये का फिलहाल डिस्काउंट है तो वो बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, यानी कि दोनों ही फ़ोन में पाँच सौ रुपये का डिफरेंस है बस। बाकी आप पसंद करिए आप किस फ़ोन को लेना पसंद करेंगे। अगर नाइनटीन एच डिस्प्ले चाहिए तो ए जीरो फोर एस आप परचेज कर सकते हैं। बाकी क्लियरिटी ज़्यादा चाहिए तो सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन आपके लिए बेहतरीन रहेगा। तो ये था हमारा सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टीन और ए जीरो फोर एस के बीच फुल कंपैरिजन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.